शहर को स्वच्छ और सुंदर बनाने के उद्देश्य को लेकर बनाए गए वेंडिंग जोन पर दुकानें अलॉट होने के बावजूद चौक चौराहे पर दुकान लगा रहे दुकानदारों पर कार्रवाई कर उचित स्थान पर शिफ्ट किया गया।
durg नगर निगम और आजीविका मिशन द्वारा शहर को स्वच्छ और सुंदर बनाने के उद्देश्य से शहर भर में वेंडर का सर्वे कर उन्हें अलग अलग जगहों पर स्थान देकर उनका जीवन यापन करने दुकानें आवंटित की गई है। बावजूद इसके वे दुकानदार अपनी आवंटित दुकान पर कब्जा जमा कर साथ ही शहर के चौक चौराहों पर अवैध दुकानें संचालित कर रहे हैं, जिसके चलते बुधवार को दुर्ग निगम के स्वास्थ्य अधिकारी मोहम्मद जावेद और थान सिंह यादव के नेतृत्व में निगम की टीम ने गौरव पथ पर लगाई दुकानों को हटाने की कार्रवाई की। साथ ही साथ मानस भवन के पास बने वेंडिंग जोन पर आवंटित चौंतीस दुकानों को सजाया गया, जहां एक भी दुकानदार अब तक नहीं पहुँचा, जिसके चलते कार्रवाई करते हुए उन दुकानदारों को सामान सहित शिफ्ट किया गया। इस संबंध में अधिकारियों ने अपनी प्रतिक्रिया मीडिया के समक्ष दी।
कमिश्नर साहब के निर्देश पर सबसे पहले तो हम लोगों ने सभी वेंडर्स का सर्वे किया था। durg शहर में छः सौ उनचालीस चालीस के आसपास कुल वेंडर हैं और उनके लिए अलग अलग वेंडिंग जोन में अलग अलग दुकानें बनाकर और अलग अलग मार्केट बनाने थे। तो साहब के निर्देश थे कि वेंडर से भी कुछ कंट्रीब्यूशन कर लें और उसके बाद वहाँ पर उनको अस्थायी तौर पर एक जगह दे दे जहाँ पर वो ठेला हटाकर और शहर को सुंदर भी बना सकेंगे और ठेले से मुक्त करके उनको एक दुकान भी मिल जाएगी, व्यवसाय अच्छा चल सकेगा। इसके तहत ये मानस भवन में हमने कुल चौंतीस वेंडर्स को गांधी चौक से लेके आपके जेल चौक तक जो वेंडर थे फल वाले, उनको हटाकर यहाँ पर विस्थापित करना चाहा था, जिसके लिए यहाँ पर उनको दुकानें आवंटित की गई हैं और इसी के संबंध में आज कार्रवाई करते हुए उनको हटाकर वहाँ से यहाँ विस्थापित किया जा रहा है। अभी कुल चौंतीस लोगों को यहाँ पर शिफ्ट किया जा रहा है। ये चौंतीस लोग शिफ्ट होते हैं, उसके बाद फिर दूसरी कार्रवाई होगी।
ये अभी हमारे आजीविका मिशन के मैनेजर त्रिपाठी जी ने बताया, तो बाजार विभाग मिलकर इसमें कार्रवाई कर रहे हैं। बहुत दिन से लोगों को ये दुकान आवंटित हो चुकी है अस्थायी रूप से वेंडिंग जोन में परिवर्तित करते हुए, तो आज शिफ्टिंग का कार्य किया जा रहा है और भी जहाँ जहाँ इस तरीके का होगा वहाँ भी कार्रवाई करेंगे। नहीं, अभी तो इन्होंने जैसे आपको बताया है चौंतीस लोग का है, तो उसमें से आज शिफ्ट करने का काम कर रहे हैं। सब।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.